हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे kachori से भी टेस्टी एकदम कुरकुरा और चटपटा नाश्ता, जिसे हम सूजी और उबले हुए आलू से बनाएंगे। पाँच मिनट में ये नाश्ता मेहमानों या बच्चों के लिए तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए गैस पर एक पैन चढ़ा देंगे। आप यहाँ पर कढ़ाई भी ले सकते हैं। फिर इसमें सवा कप पानी डालेंगे, एक चम्मच तेल डालेंगे, आधा चम्मच नमक डाल देंगे। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डाल लें और पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तो अब इसमें हम डालेंगे सूजी। तो यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है। थोड़ा थोड़ा सूजी पानी में डालते जाएंगे। एक बार में सूजी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके ही डालिएगा। और इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। तो सूजी को हमें डो के जैसा करना है। तो यहाँ पर हमने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना हो तो मिक्सर में थोड़ा ग्राइंड कर लीजिएगा और दो मिनट से भी कम समय लगेगा और जो हमारी सूजी है एकदम से गाढ़ी हो जाएगी और जैसे हमारा डो का फॉर्म होता है बिल्कुल उस फॉर्म में आ जाएगी। तो थोड़ा-थोड़ा साइड में चिपक रही है, लेकिन जैसे ये डो पकेगी साइड से भी छूट जाएगा। तो देखिए, तो सूजी का डो लगकर तैयार हो गया है और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देते हैं और एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर से एक पैन गरम कर लेंगे, एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद एक छोटा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे और जीरा अच्छे से पकने के बाद आधा चम्मच कसा हुआ अदरक डालेंगे और हरी मिर्च कटा हुआ डालेंगे और साथ में ही एक प्याज कटा हुआ डालेंगे। फ्लेम यहाँ मीडियम ही रखें और इसे हम हल्का सॉफ्ट कर लेंगे। इसे हल्का भुनने के बाद ही आगे की सामग्री डालेंगे। तो प्याज हल्का सॉफ्ट हो गया है। एक कप हरा मटर डाल देंगे। तो ताज़ा वाला हरा मटर है, आप फ्रोज़न वाला भी मटर ले सकते हैं, लेकिन उसे थोड़ा सा उबाल कर लीजिएगा। तो थोड़ी देर मटर भूनने के बाद यहाँ पर कुछ सूखे हुए मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, चटपटा टेस्ट के लिए आधा चम्मच आमचूर पाउडर। अपने स्वाद के हिसाब से यहाँ पर नमक डाल लें और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, recipe अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसे थोड़ी देर भुनने के बाद यहाँ पर डालेंगे आधा कप पानी, ताकि मसाले भी अच्छे से पक जाए और मटर भी हल्का सॉफ्ट हो जाए। तो इसे ढक कर दो मिनट पकने देंगे। तो देखिए मटर यहाँ हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसे मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। तो चम्मच से इस तरह से कुछ मटर मैश कर देंगे। बहुत ही चटपटा टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर देखिएगा।
अब यहाँ पर ले ली है दो बड़े साइज़ के उबला हुआ आलू। तो आलू का छिलका निकाल कर अच्छे से मैश कर ली है। तो आलूओं को मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। तो अच्छे से मतलब ये नहीं कि ज़्यादा टाइम, कुछ सेकंड के लिए। अब आलू को भूनने के बाद यहाँ पर डाल देंगे हरा धनिया। अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ आलू का मसाला रेडी है। इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं, फिर नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। अब जो हमारा सूजी का डो है, इसे अच्छे से हमने स्मूथ कर लिया है और हाथ में थोड़ा सा तेल लगाकर चिकना करते हुए थोड़ा सा पोषण ले लेंगे रोटी के पेड़े के बराबर। अब इसको सबसे पहले इस तरह गोल गोल करते हुए चपटा सा कटोरी जैसा बना लेना है। लोई हमें थोड़ा बड़ा ही लेना है। अब इसमें हम दो चम्मच आलू की फीलिंग ऐड कर देंगे और फिर इस नाश्ते को इस तरह से कवर कर देंगे। बहुत इजी है क्योंकि सूजी का डो है हमारा, बहुत सॉफ्ट है। बहुत आसानी से ये पैक हो जाएगा और हाथों से हल्का हल्का दबाते हुए चपटा कर देंगे। तो देखिए नाश्ते का पहला पीस बनकर तैयार है। इसी तरह से हमने सारे डो में से नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। सारे डो में से नाश्ते बनाकर तैयार कर ली है। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच तेल पहले से ही गर्म कर ली है। उसके बाद ही एक एक करके नाश्ता इसमें ऐड करना है। यहाँ पर अभी तीन पीस ही डालेंगे और आपको एक बात का विशेष ध्यान देना है कि गैस का फ्लेम यहाँ पर हाई रखें, यानी कि लो फ्लेम पर इस नाश्ते को नहीं बनाना है। जब नीचे से नाश्ता का कलर चेंज हो जाए तो इसे हम पलट देंगे। तो देखने से ही लग रहा है कि नाश्ता हमारा चटपटा और कुरकुरा बना है। तो इसे हम अलट पलट कर एक से दो बार क्रिस्प फ्राई कर लिए हैं। तो इस नाश्ते को हमने सेलो फ्राई किया है। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो चटपटा कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार है। आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन में दें या मेहमानों के लिए बना दें। ऊपर से बहुत ही कुरकुरा है और अंदर तो है ही चटपटा। तो वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नए दिन नए रेसिपी के साथ।